Hi friends, how are you all. कल ना मैं DIY की कुछ थिंग्स ढूंढ रही थी और ढूंढते ढूंढते पूरा रूम हो गया इधर उधर। वैसे भी पूरा रूम करने जैसा ही था declutter. And you know friends, इनमें से ना कुछ कुछ स्टेशनरीज अभी तक अनबॉक्स करना ही बाकी है, तो आज हम उन्हें अनबॉक्स भी कर लेंगे और अपनी अपनी जगह पर ऑर्गेनाइज भी कर देंगे। तो इस पूरे रूम का आज के पूरे दिन में पूरा मेकओवर करना है। पूरा पूरा पूरा? यस, तभी तो हो पाएगी आज की चैलेंज पूरी। तो बताइए कहाँ से करें शुरू? सबसे पहले ये मिनी ऑर्गेनाइजर ही खाली करूं। एंड अगर आपको याद हो तो पहले इससे भी छोटा एक ऑर्गेनाइजर था, लेकिन वो टूट गया है, सो फिलहाल तो यही सबसे छोटा ऑर्गेनाइजर है। तो चलो ये पूरा ऑर्गेनाइजर कर लेते हैं खाली। बाय the way, ये यूनिक वे से की हुई ग्रेडियंट नेल आर्ट आपको कैसी लगी? ये वाले ऑर्गेनाइजर में सारी बेसिक स्टेशनरीज है, pens, pencils, rulers, erasers, sharpeners, sticky notes, highlighters, clips like that. But बहुत दिनों से अच्छे से डिक्लटर नहीं हुआ है ना, तो सब कुछ एकदम मेसी मेसी हो गया है। पेन्स के ड्रॉअर में पेंसिल्स, पेंसिल के ड्रॉअर में कुछ और, ऐसा हो गया है। वो तो जल्दी जल्दी अलग हो जाएगा, लेकिन साथ में ये भी देखना है कि कौन सी पेन्स की रिफिल ओवर हो गई है एंड अगर वो यूज एंड थ्रो वाली पेन है तो इनमें से हटा देना है। इस बार मैं टेबल पर आऊँ क्या? ये सब तो खाली हो गया, अब इसी तरह से सब कुछ होगा, पहले खाली, उसके बाद क्लीन एंड then reorganise. अरे हाँ, वो सारे स्टेशनरी एंड क्राफ्ट सप्लाईज भी तो अनबॉक्स करने हैं। शोकेस में तो इतना सारा स्टफ था ना कि हमें शोकेस खाली करने में ही थोड़ा टाइम लग गया, because इसमें ना DIY के अलावा भी बहुत सारा सामान था, जैसे कि acrylic colours, clay, brushes, drawing palettes वगैरह वगैरह, बहुत कुछ छोटा मोटा सामान। तो मम्मा भी हेल्प कर रहे हैं शोकेस खाली करने में, और साथ में हम ये सोच रहे थे कि अभी न्यू पेंटिंग्स भी ऐड होने वाला है ना शोकेस में, तो कलर्स और ब्रशेस वगैरह कहाँ पे रखेंगे। तो ये सारे हैं वो DIYs and paintings जो हमने शोकेस में रखे थे। कुछ बिगेस्ट DIYs तो नीचे है, लेकिन बाकी के बड़े-बड़े DIYs ना शोकेस में नहीं आ पा रहे थे।
वाह, इतने सारे पेंटिंग्स तुमने बना लिए। मतलब यहाँ पे रखा तो पता चल रहा है कि इतने सारे पेंटिंग्स हैं और काफ़ी कुछ तो यहाँ पर भी है जो अभी तक अरेंज नहीं हुए हैं एंड कुछ कुछ तो नीचे भी है।
शोकेस तो पूरा खाली हो गया है, अब बारी है सारे बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजर्स की। एक बात बताइए, क्या आपके साथ भी ऐसा ही होता है कि आप कुछ अच्छे से अरेंज करो, फिर थोड़े दिनों के लिए तो वो एकदम same to same neat and clean tip top रहता है, लेकिन फिर धीरे-धीरे मेसी होना स्टार्ट हो जाता है। तो इसीलिए इस बार ना मैंने और भी ज़्यादा कंफर्टेबल रहे उस तरह से अरेंज करने का आइडिया सोचा है। तो जब भी मैं DIY करने के लिए DIY room में आती हूँ ना, तो सबसे पहले DIY का सामान निकालती हूँ, फिर DIY करती हूँ एंड जैसे ही DIY complete होता है मैं ट्राई करती हूँ सब कुछ डिक्लटर करने का। बहुत बार तो डिक्लटर सब कुछ हो जाता है, लेकिन कभी-कभी डिनर का टाइम हो जाता है या फिर कभी-कभी DIY ही इतना लंबा होता है कि डिक्लटर पूरा नहीं हो पाता। तो अब करते हैं ये स्टोरेज कैबिनेट खाली। सारे ऑर्गेनाइजर्स की कंपैरिजन में स्टोरेज कैबिनेट थोड़ी कम मैसी हुई है। सो 1 2 3।
कितना फटाफट से खाली हो गया। ये ईजल को फिलहाल यहाँ से ले लेता है बिकॉज़ पीछे भी एक ऑर्गेनाइजर है जिसमें बहुत सारे beads, jump rings, cowries, tools, woollen threads and बहुत कुछ है, उसे भी खाली करना है तो फटाफट से खाली कर लेते हैं। एक्चुअली कुछ कुछ जगह ना डस्ट बहुत ही ज़्यादा हो जाती है, जैसे कि ये ऑर्गेनाइजर, शोकेस, लेकिन DIY cabinet and multi colour वाले ऑर्गेनाइजर्स बंद होते हैं तो उनमें डस्ट का कोई खास प्रॉब्लम नहीं होता है। बट क्योंकि ये DIY रूम है तो DIY का बहुत सारा सामान भी होता है ओपन ऑर्गेनाइजर्स में एंड पेंटिंग्स और जो DIY किए हुए होते हैं वो तो ऑफकोर्स ओपन में होते हैं क्योंकि इट्स अ शोकेस। देखिए पूरा DIY रूम भर गया है, कहीं पर ठीक से चलने की भी जगह नहीं है। हो सकता है आपको कैमरे में अच्छे से पता ना चले, लेकिन नीचे बहुत सारा स्टफ है। तो सारे ऑर्गेनाइजर्स खाली हो गए हैं। अब सबसे पहले हम करेंगे इन सबको क्लीन, उसके बाद न्यू स्टेशनरीज अनबॉक्स करेंगे ताकि सारी स्टेशनरीज ऑर्गेनाइजेशन के साथ साथ ही अपनी अपनी जगह पर सेट हो जाए। ये देखिए ओपन ऑर्गेनाइजर्स में डस्ट ना कुछ इस तरह से जम गई है। तो मैंने ले लिया है माइक्रोफाइबर और फटाफट से स्टार्ट कर दिया क्लीनिंग। एंड इस बार ज़्यादा कंफर्टेबल रहे उस तरह से ऑर्गेनाइजेशन करेंगे। तो अब देखना ये है कि उस अकॉर्डिंग आ पाएगा सब कुछ या नहीं। So now it's time to unbox all new stationeries. ये चलो दीदी फटाफट से अनबॉक्स करते हैं। <laughs> तो फर्स्ट है ये पैलेट जो मैंने फटाफट से अनपैक कर ली, लेकिन उसका ये जो पेपर है ना वो अच्छे से नहीं निकला। साथ में आया है एक brush and by the way ये है water colour palette. Next are this rainbow pencils. Actually इस टाइप की पेंसिल्स कभी ट्राई नहीं की है तो पता नहीं कैसी चलती है। उसके बाद है ये प्लास्टिक क्रेयॉन्स, जिसमें सबसे पहले तो एक बहुत ही अच्छी ग्रिप वाला इरेजर है एंड देन बहुत सारे crayons. Next are this pastel acrylic colours. Total 12 different different shades है एंड काफी क्यूट लग रहा है ना पैकिंग। तो हम पेंटिंग में इन कलर्स को तो यूज करेंगे, लेकिन आप बताना इन कलर से कौन सा पेंटिंग करें हम, आई मीन कैनवस पर करें या कुछ और टाइप का painting. Now next are this ice cream sticks with holes and ये वाली मल्टी कलर वुडन स्टिक्स भी साथ में ही आई है। अब नेक्स्ट है ये वाटर कलर्स। तो इसमें है टोटल 24 शेड्स, लेकिन साइज कितनी मिनी है ना। साथ में ये छोटा सा क्यूट सा ब्रश भी आया है एंड ये वाटर कलर केक्स बहुत ही क्यूट है। पहले ना टू डिफरेंट सीजर्स थी, लेकिन उनमें से एक खराब हो गई थी तो ये वाली हमने न्यू ली है एंड ये ना एग्जैक्टली सेम है पहले वाले जैसी से। Now last but not the least ये है मैग्नेट शीट। ऐसी मैग्नेट शीट्स कभी ट्राई नहीं की है, लेकिन ये काफ़ी सॉफ्ट भी है तो काफ़ी अच्छा रहेगा। एंड और कुछ ऐसी स्टेशनरीज है जैसे कि ये इरेजर, उनको अनबॉक्स करने की तो ज़रूरत नहीं है लेकिन न्यू है। तो टोटल ये सारे स्टेशनरीज हमने आज अनबॉक्स की, उनमें से बहुत सारी तो बहुत क्यूट क्यूट भी है। फिर मैं आ गई नीचे और मैंने ये जो DIYs बनाए थे ना वो ले लिए DIY रूम के लिए। एंड क्योंकि यहाँ पे कुछ और DIYs आने वाला है सो ये आ जाएंगे DIY रूम में। तो ये सारे स्टेशनरी आइटम्स में से आपकी फेवरेट स्टेशनरी आइटम कौन सी है कमेंट्स में ज़रूर बताना। और क्योंकि रूम ऑर्गेनाइजेशन में आई मीन रीऑर्गेनाइजेशन में बहुत सी थिंग्स की प्लेस बहुत बार चेंज होती है। पहले लगता है कि ये यहाँ पे ज़्यादा अच्छा लगेगा, फिर लगता है कि नहीं नहीं इसकी प्लेस यहाँ पे ज़्यादा कंफर्टेबल है। तो इसीलिए मैं आपसे मिलती हूँ directly new look of the room के साथ।
सो फाइनली पूरे DIY रूम का मेकओवर हो गया है। अब चलो फटाफट से देखते हैं क्या क्या कहाँ कहाँ पर है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये है पूरे DIY रूम का लुक। चलो तो रूम टूर स्टार्ट करते हैं ये बिगेस्ट पेंटिंग से। ये वाला पेंटिंग अब तक बनाए हुए पेंटिंग्स में से सबसे बड़ा वाला पेंटिंग है। इसकी जगह तो यहीं पर फाइनल की है, लेकिन बाजू में यहाँ पे पूरा एम्प्टी रखा है। एंड पेंटिंग के लेफ्ट साइड हो गया है पूरा चेंज। यस, ये स्टोरेज कैबिनेट की प्लेस, इसकी प्लेस भी बदल गई है, उसके ऊपर भी सब कुछ बदल गया है एंड इसके अंदर भी। उसके ऊपर DIY केक एंड ये आर लेटर है। तो ये वाले मिनी थ्री ड्रॉर ऑर्गेनाइजर में क्या है वो देख लेते हैं। फर्स्ट ड्रॉर में पेन्स है एंड सेकंड में पेंसिल। सारी पेंसिल्स में से ये यूनिकॉर्न वाली इज माई फेवरेट. तो इन शॉर्ट ये पूरे ऑर्गेनाइजर में है basic stationeries and I think इसकी प्रीवियस जगह से ये वाला ज़्यादा कंफर्टेबल है। अब चलो देखते हैं कि इसके अंदर क्या क्या है। ये स्टोरेज कैबिनेट हमने कस्टमाइज स्पेशली बनवाया था ना, तो इतना मजबूत है कि इसके ऊपर बहुत सारा वेट भी आ सकता है। तो ऊपर वाले शेल्फ में सबसे आगे सीक्विन लेस है, देन पॉम पॉम्स, क्विलिंग्स वो सब है। सेकंड शेल्फ में आ गया टूल्स एंड बीड्स का खजाना, पर्ल्स, काउरीज, फिर वन कलर वाले बीड्स, बटन्स, बहुत कुछ है। एंड ये वाला बीड्स बॉक्स ना सबसे बड़ा है। अब आता है लास्ट शेल्फ, तो उसमें है बहुत सारे कैनवसेस, ऊपर एक स्क्रैप बुक है एंड वुडन ईजल। दीदी स्क्रैप बुक खोल के दिखाओ ना। अच्छा चलो फटाफट से देख लेते हैं। हमने फ्रेंडशिप थीम पर बनाया है एंड ब्लैक थीम में बड़े बड़े फोटोज है ना, वो हमने ब्लैक चैलेंज की थी तब के है। तो ये सब है स्टोरेज कैबिनेट में। मैं तो बहुत कैमरा शाई हूँ। ये स्टोरेज कैबिनेट का मेकओवर तो सिर्फ शुरुआत है, अभी आगे आगे देखते जाओ और भी मेकओवर आता जाएगा। तो आगे हम शोकेस पर फर्स्ट शेल्फ पर बहुत सारे न्यू पेंटिंग्स हैं। वैसे रेगुलर व्यूअर्स को तो पता होगा, लेकिन फॉर न्यू व्यूअर्स मैं बता देती हूँ कि यूट्यूब का लोगो मैंने बहुत टाइम पहले बनाया हुआ है और ये बना है फॉर्म शीट से। ये साइकिल कितनी मिनी है ना। और फिर आता है कस्टमाइज्ड आर लेटर वाला DIY, वो सॉल्ट पेंटिंग है एंड फर्स्ट शेल्फ वाले सारे कैनवस पेंटिंग्स रिसेंटली बनाए हुए हैं। अब अगर बात करें सेकंड शेल्फ की, तो आधे पेंटिंग्स रिसेंटली बनाए हुए हैं एंड आधे पुराने हैं। एंड ये वुडन स्लाइस पर जो हमने DIY बनाया था ना, वो यहाँ है। जो टास्क करना बाकी हो वो मेरे में रख दो और हो जाए तब मेरे में। एंड साथ में है DIY की चेन्स, कुछ क्ले से बने हुए हैं, कुछ MDF शीट से एंड ये दोनों थ्री डी पेन से। एंड ये वाली DIY रिंग इस थीम से मैच जा रही थी तो मैंने इसी में रख दी और इसे पूरा बारबी थीम पर डेकोरेट किया है। वैसे तो पूरा शोकेस ही चेंज हो गया, लेकिन यहाँ पे नीचे पहले एक्रेलिक कलर्स और डिफरेंट डिफरेंट कलर्स थे, लेकिन इस बार ये दो सेक्शंस भी पूरे चेंज हो गए हैं, क्योंकि पहले ना इतने सारे कैनवस पेंटिंग्स नहीं थे, अब तो बहुत सारे हो गए हैं। तो पूरा शोकेस भर गया, लेकिन फिर भी कुछ पेंटिंग्स अभी बच रहे हैं। तो थर्ड शेल्फ में फर्स्ट ऑफ ऑल ये है आप सबके नेम्स के फर्स्ट लेटर्स। मेरे नेम का फर्स्ट लेटर तो आर है, आपके नेम का फर्स्ट लेटर कौन सा है कमेंट्स में बताना। एंड यहाँ पर भी एक मिनी आर है और ये सारे हैं DIY बुक मार्क, साथ में कुछ पेपर वेट्स भी है डिफरेंट डिफरेंट पैटर्न्स में। Now moving towards fourth shelf, सबसे पहले ये है डिफरेंट डिफरेंट नेल आर्ट्स। ये सारी नेल आर्ट्स मैंने बनाई हुई है डमी नेल्स पर।
और ये पूरा डूडल ड्राइंग ना मेरा फेवरेट है। फिर ये एक फ्लूइड आर्ट है जिसके आगे मैंने मिनी कैनवास रख दिया। एंड जो सबसे पुरानी लिपन आर्ट है वो भी यहीं पर है। हाफ़ फिफ्थ शेल्फ में छोटे छोटे कैनवासेस रखे और बाकी में और DIYs एंड ये जो मिनी डायरी मैंने बनाई थी ना, वैसे ही सेम टू सेम मम्मा ने बनाई थी ऑन चिल्ड्रंस डे। तो ये गिफ्ट भी मेरा फेवरेट है, इसीलिए शोकेस में ही रखा है। ये है DIY to do list holder and new look of the showcase कैसा लगा कमेंट्स में बताना। तो शोकेस एंड ये वाले एरिया का तो टूर हो गया। Now let's move towards this area. ये फोर स्टेप्स ऑर्गेनाइजर को ना ऐसे वॉल के सपोर्ट के साथ ही रखना पड़ता है, नहीं तो इसका बैलेंस ही नहीं रहता। बाय the way ये मार्कर्स में ना बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट शेड्स है। वैसे इस तरह से सारे बॉक्सेस में आर्ट सप्लाईज रखना ना एकदम कंफर्टेबल रहता है and it's very easy to find from this organiser. अब आ गया फोर्थ स्टेप जिसमें है oil pastels, brush pens, washi tape pens and colour pencils. दीदी अब फोर ड्रॉर्स ऑर्गेनाइजर में क्या है बताओ ना। लेकिन पहले ऊपर क्या क्या है वो देख लेते हैं। रेनबो पेंसिल्स है एंड ये रेनबो ऑर्गेनाइजर में कलर पेंसिल्स, मेटालिक एंड बहुत सारी और पेंसिल्स है। उसके पीछे है washi tape organiser. Now finally it's time to see what's inside this drawer. So first drawer में यूनिकॉर्न वाले बारबी थीम पर मोबाइल एंड ऐसे बहुत सारे इरेजर्स है और ये तीन शार्पनर्स। सेकंड वन में है सारे की chains and if you remember पहले रेनबो ऑर्गेनाइजर और वाशी टेप ऑर्गेनाइजर रहते थे स्टोरेज कैबिनेट के ऊपर, लेकिन अब उनकी प्लेस चेंज हो गई है। थर्ड ड्रॉअर में है क्लिप्स, हाईलाइटर्स और कुछ क्राफ्ट का सामान। नाउ फोर्थ ड्रॉअर, सबसे पहले है jute bag and mini trolley. ये मिनी ग्लोब में इंडिया किन किन लोगों को दिख गया? दीदी ये दोनों डायरीज तो बहुत ही मिनी है। आज अनबॉक्स की हुई ice cream sticks and it's done. हम चारों में से कौन सबसे ज्यादा क्यूट है कमेंट्स में बताना। वुडन ऑर्गेनाइजर में पोस्ट का, ब्रश पेन्स और, और भी बहुत सारे मार्कर्स है। अब फाइनली आ रहा है वो ऑर्गेनाइजर जो सबसे पहले बिगेस्ट पेंटिंग के बाजू में था। फर्स्ट शेल्फ में एक्रेलिक कलर्स और वाटर कलर्स की ट्यूब्स है। सेकंड में एक्रेलिक कलर्स और ब्रशेस है। थर्ड वन में gouache colours, fabric and glass colours है। सो यस, इस पूरे ऑर्गेनाइजर का पूरा ऑर्गेनाइजेशन एकदम ही चेंज हो गया है। पहले जो सब इसमें था वो अब नहीं है। उनमें से ऑलमोस्ट सारी थिंग्स है स्टोरेज कैबिनेट में। तो ये सारे ऑर्गेनाइजर्स में क्या क्या है वो सब कुछ आ गया, लेकिन टेबल तो अभी बाकी है। ड्रॉअर में है punch machine, stapler, geometry box वगैरह वगैरह। लेफ्ट साइड के कबर्ड में ये दोनों फोल्डर्स है। एक फोल्डर में बहुत सारे DIY वाशी टेप्स है एंड ये कुछ पहले बनाई हुई क्रिसमस थीम वाली वाशी टेप्स भी है। और दूसरे फोल्डर में वाशी टेप्स बनाने के लिए सेल्फ एडेसिव शीट्स है। साथ में ये ग्लोव्स है फॉर क्ले वर्क। नीचे कुछ ड्राइंग बुक्स एंड जर्नल है। ये मिनी जर्नल है, मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद है। इसमें भी ब्लू, पिंक जैसे डिफरेंट थीम्स बनाई हुई है एंड ये है छोटी वाली ड्राइंग बुक। एंड ये है मीडियम साइज वाली ड्राइंग बुक जिसमें है ये सारे ड्राइंग्स एंड पेंटिंग्स।
Now moving towards the right cupboard. अब ये सारे फोल्डर्स में क्या है वो तो आप सबको पता ही है, different different craft paper, stickers और ऐसे डिफरेंट क्राफ्ट सप्लाईज, और बाकी सारी है एक्स्ट्रा थिंग्स। एंड इस बार टेबल का मेन ऑर्गेनाइजर होगा ये यूनिकॉर्न वाला ऑर्गेनाइजर। सब कुछ कंप्लीट करते करते रात हो गई, लेकिन फाइनली DIY room का मेकओवर हो गया एंड हमारी चैलेंज भी पूरी हो गई। अब देख लेते हैं DIY room का न्यू लुक। तो इसी के साथ आज के पूरे दिन में पूरा DIY room makeover करने का टास्क और होता है। आपको कैसा लगा ये वीडियो कमेंट्स में ज़रूर बताना। Bye bye.